Good morning students, today is your English grammar class, last grammar class में हमने पढ़ा था degrees of comparison उसमें हमने देखा था कि three types की degrees होती है positive degree, comparative degree and superlative degree उसके कुछ words भी हमने पढ़े थे जो adjective words होते हैं और उनी को three types में degrees में divide किया था और मैंने आपको बोला था कि यह जो list है page number 34 पर यह आपको learn करना है now today we are going to start exercise page number 35 page number 35 पर आपका question है we write this sentence using the adjective in brackets at the right place आपको यहाँ पर bracket में कुछ adjective words दिये हुए हैं उनका use करके आपको इस sentence को rewrite करना है जैसे कि first sentence है आपका we have got a car ठीके हमारे पास car है और साथ में आपको adjective word दिया है new तो इस new word को सही जगह पर आपको put करना है तो answer आपका क्या होगा we have got a new car ठीके कार के पहले आपके add कर देंगे new कि हमारे पास एक नई कार है ऐसे ही रीमा is a woman और यहाँ पर क्या दिया adjective pretty तो जो adjective होते हैं वो naming word के पहले लगते हैं ठीके woman की बात हो रही है तो woman कैसी होगी pretty होगी तो रीमा is a pretty woman ठीके रीमा की वह quality बता रहेगी जो रीमा है वो कैसी है pretty है swan are birds जो swan है वो क्या है पक्षी है साथ में beautiful word दिया है तो आप क्या करेंगे swan are beautiful birds ठीके हमने birds के पहले लगा दिया beautiful उसकी विशेश्ता बता दी fourth है यहाँ पर my uncle wears clothes और यहाँ पर word दिया है simple तो clothes की quality हमको बताना है कि clothes कैसे है simple है my uncle wears simple clothes मेरे जो uncle है वो simple कपड़े पहनते है the boys were playing with a ball और big यहाँ पर adjective दिया है the boys were playing with a big ball जो लड़के है वो एक बड़ी सी ball के साथ खेल रहे थे तो यहाँ यह आपको बुक में place दी है यह answer आप बुक में ही complete करेंगे मैंने आपको answer orally यहाँ पर बता दिये है अगर आपको लिखना समझ में नहीं आता है तो आपको पीछे answer की दी है वहाँ से आप इसके answers क्या करेंगे complete करेंगे now your next question is fill in the blanks with the or then हमने degrees पड़ी थी तो उसमें क्या देखा था जो comparative degree होती है उसके after में the use होता है sorry then use होता है और जो superlative degree होती है उसके before में the use होता है यहाँ पर यह note भी दिया हुआ है देखो the before the superlative degree जो the है उसका use का होता है superlative degree के पहले और then after the comparative degree और then का use का होता है comparative degree के बाद में हमने देखा थे होट, hotter, hottest तो जो hot है वह positive degree है hotter comparative degree और hottest superlative degree है तो इस तरह से हम यहाँ पर the आएगा यह then आएगा वह हम put करेंगे first है May is the hotter dash April तो यह hotter ER आ रहा है यहाँ पर और इसके बाद में place खाली है मतलब यहाँ पर क्या आएगा देखा यह कौन से degree है comparative degree May is hotter than April यहाँ पर हम क्या लिखेंगे hotter than a lawyer is bigger than ठीक है bigger के बाद हमेशा क्या आता है जो comparative degree होती है उसके बाद then आता है और यह दो जैसे यहाँ पर मैं और अप्रेल के बीच में comparison हो रहा है और यहाँ पर लायन और चीता के बीच में comparison हो रहा है तो यह comparative degree है जिराफ इस इस टॉलर डैश और अलिफेंट तो क्या आएगा टॉलर देन एन अलिफेंट सीमी इस डैश यंगेस गर्ल इन आर क्लास तो क्या आएगा सीमी इस दो यंगेस डिगरी के comparative में लब जो words है adjective words उसके पहले यहाँ पर फिलप्स है और इसके पहले द आएगा और जो सिमी है वो एक लड़की है और उसकी जो comparison हो रहा है वो पुरी क्लास के साथ हो रहा है तो यह कौन से डिगरी हो गई सुपरलेटिव डिगरी तो यहाँ पर हमने क comparison हो रहा है कि जो जून है वो पूरे साल में क्या है सबसे गर्म महीना है गंगा इस डैश लॉंगेस रिवर इंडिया भारत में सबसे लंबी नदी कौन है गंगा तो यहाँ पर भी गंगा का जो comparison हो रहा है वो सारी नदियों के साथ हो रहा है तो यह कौन से डिगरी हो गई इस तरह से हम dh three चीजो kathru इनको पहचान सकते हैं ठिके दो चीजों के बिच में कंपैरिजन होता है तो comparative डिग्री होती है और इसके बाद में dan का use होता है और इसमें er आता है last में ओके और superlative में superlative के पहले den का use होता है और superlative में जिसका comparison होता है वो पुरे group के साथ comparison होता है तो यहाँ पर यह आपको book में ही complete करना है now come on page number 36 page number 36 पर आपका question है choose the correct word for each blank आपको यहाँ पर जो option given words दिये है उसमें से आपको correct word choose करना है philips के लिए कि कौन से degree का word use होगा ठीक है अगर positive degree का sentence है तो आपको simple word use choose करना है अगर comparative है तो er लगेगा उसमें और superlative है तो est लगेगा first है this is an dash exercise तो यह एक simple sentence है कि यह क्या है एक exercise है easy, easier, easiest तो यहाँ पर किसी का भी comparison नहीं हो रहा है तो यहाँ पर क्या आएगा this is an easy exercise second है who is the dash girl in your class ठीके तो the girl in your class girl का comparison हो रहा है पूरी class के साथ हो रहा है तो पूरी class के साथ हो रहा है तो कौनसी degree होगी superlative तो क्या हैगा tall, taller या tallest इसमें हैगा tallest who is the tallest girl in your class three है the rose is the dash of all flowers ठीके जो rose है उसका comparison पूरे flowers से हो रहा है तो lovely, lovelier, loveliest तो क्या हैगा the rose is the loveliest of all flowers फोर्थ है आपका Manu is the dash player of our team ठीके, Manu का जो comparison हो रहा है वो पूरी team से हो रहा है एक खिलाडी है Manu तो उसका comparison पूरी team से हो रहा है तो यह भी superlative degree होगी Manu is the best player of our team The month of June is dash than May अब यहाँ पर June का comparison मे से हो रहा है मतलब दो चीजों का comparison हो रहा है तो comparative degree है जिसमें क्या आएगा hotter The month of June is hotter than May 6th number पर है She was wearing a dash dress यह एक simple sentence है कि उसने बहुत ही सुन्दर dress पहनी है पहनी थी तो she was wearing a beautiful dress इसमें किसी का किसी से comparison नहीं हो रहा है यह एक simple positive degree है She was wearing a beautiful dress तो यहाँ पर आपके इस chapter की जो exercise वो complete होती है यह सारी आपको बुक में place दी होए तो बुक में ही करना है और इनको अच्छे से learn करना है Thank you